नमस्कार किसान भाइयों, यदि आपकी खेती में अभी मेंथा है या फिर कोई अन्य फसल है जो लगभग पंद्रह से बीस दिन के अंदर हार्वेस्ट की जानी है और उसको हार्वेस्ट के बाद यदि आप उसमें धान लगाना चाहते हैं तो पहले ही आप लेट हो चुके हैं। तो ऐसे में आपको चाहिए कोई ऐसी वैरायटी जो पछेती में आती हो और फिर आपको अच्छा मुनाफा वो दे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धान की दो पछेती वैरायटी के बारे में, जो हमारे किसान भाइयों को मुनाफे का सौदा साबित हो सकती हैं। दोस्तों, सबसे पहली वैरायटी की यदि बात करें तो सरबती, जो दयाल की आती है या फिर अन्य ब्रांडों की भी मार्केट के अंदर सरबती उपलब्ध है। ये अपने लग्जरी स्वाद व सुगंध के लिए प्रसिद्ध है और अधिकतम स्थानों पर इसे बहुत ही पसंद किया जाता है, इसलिए इसकी डिमांड हमेशा मार्केट के अंदर बनी रहती है। और पैदावार की बात करें तो लगभग चार क्विंटल प्रति बीघे की, यानी आ, कह सकते हैं चौबीस से पच्चीस क्विंटल प्रति एकड़ की दर से ये हमें उत्पादन देती है। और बात करें रेट की तो लगभग ढाई हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की दर से ये मार्केट के अंदर कई बार बिकती है, कई बार ये ऊपर भी चली जाती है रेटों में। धान की ये सरबती किस्म अधिकतम रोगों के प्रति प्रतिरोधी होती है, जिस कारण से हमारे किसान भाइयों को इसका उत्पादन अच्छा मिल जाता है। लेकिन इसकी लेंथ बहुत ज़्यादा कई बार बढ़ जाती है और बारिश होने के कारण ये गिरती भी है। तो इसमें सबसे बड़ी समस्या यही होती है कि अपने गिरने के कारण ये हल्का सा उत्पादन कम कर देती है, तो इस वजह से कुछ किसान भाई इसे लगाने से बचते हैं। दूसरी किस्म है पूसा बासमती पंद्रह जीरो नौ। ये अधिकतम भाव पर मंडी के अंदर बिकती है या फिर बाज़ार में बिकती है, जो बहुत ज़्यादा मुनाफे का सौदा हमारे किसानों के लिए होती है और ये किसानों की चहेती किस्म भी होती है। और दोस्तों, सबसे बड़ी खास बात इसकी ये है कि ये अगेती, पिछेती और फिर मध्यम, यानी सभी प्रकार की प्रकार में बोई जाती है और अच्छा उत्पादन हमारे किसान भाइयों के लिए देती है। इसकी भी यदि उत्पादन की बात करें, चौबीस से अट्ठाईस क्विंटल प्रति एकड़ की दर से इसका उत्पादन होता है और मार्केट के अंदर लगा करके साढ़े तीन हज़ार से पाँच हज़ार के बीच ये भाव देती है, जिस कारण हमारे किसान भाइयों को बहुत ज़्यादा मुनाफा होने की संभावना बनी रहती है। लेकिन दोस्तों, इस धान के साथ एक समस्या जो जुड़ी हुई है वो ये कि इसके अंदर सबसे ज़्यादा गलन जनित रोग आते हैं, जिसके अंदर बकानी रोग हो गया या फिर जिसे झंडा या फिर तुन्ना रोग कहते हैं। और ये रोग इतना भयंकर होता है कि कुछ खेतों में यदि लग जाए और अगर समय से इसकी ट्रीटमेंट ना की जाए तो कई बार पचास से साठ फीसदी तक का उत्पादन ये घटा देता है। तो उससे बचने के लिए आपको जब आप नर्सरी तैयार करने के लिए अपने बीज को लेते हैं तो सबसे पहले सादा पानी में उसे डालिए और जो ऊपर बीज आ जाते हैं उसे हटा दीजिए और फिर कार्बेंडाजिम मैनकोजेब के घोल के अंदर उसे अंकुरित कराइए। अंकुरित कराने के बाद अपनी नर्सरी को बो दीजिए और जब आपकी नर्सरी पच्चीस दिन की हो जाए तब वो एकदम योग्य हो जाती है लगाने के लिए।
अधिकतम दिन की यदि आप नर्सरी को रोपते हैं तो उसमें भी समस्याएं आने की प्रायोरिटी ज़्यादा बनी रहती है। और जब आप अपनी फसल को रोपने जा रहे हैं, जो नर्सरी आपने पंद्रह जीरो नौ की बनाई है, उस समय अगर आप उसकी जड़ को प्रोवैक्स थीरम अथवा कार्बेंडाजिम मैनकोजेब के घोल में या फिर बाविस्टिन के घोल में उसे डुबा लेते हैं तो फिर ये जो रोग है ये एक से दो परसेंट ही आने की संभावना रहती है। या तो आएगा ही नहीं, आएगा तो एक से दो परसेंट आएगा। ऐसे में आपके उत्पादन पर ज़्यादा खास प्रभाव पड़ेगा नहीं और आपको बहुत अच्छा उत्पादन मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये दो तीन सावधानियाँ यदि आपने पंद्रह जीरो नौ पूसा बासमती के अंदर रखी तो फिर आपको अच्छा उत्पादन मिलेगा और जो गलन जनित रोग है, झंडा रोग या फिर बकानी रोग, वो भी आपकी धान की फसल में नहीं आएगा। तो अब जो किसान भाई पछेती धान लगाना चाहते हैं, जो अपनी नर्सरी जून माह में तैयार करना चाहते हैं, तो वो या तो सरबती या फिर पूसा बासमती पंद्रह जीरो नौ, इन दोनों में से कोई भी एक वैरायटी चुन सकते हैं। और जो मेंथा अथवा लोबिया वगैरह चल रहे हैं उनकी हार्वेस्टिंग के बाद धान की फसल ले सकते हैं और इस बार अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों, अगले वीडियो में हम बताने वाले हैं कि किस प्रकार आप धान की खेती के अंदर उर्वरक प्रबंधन करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो बिल्कुल भी मिस ही ना करिएगा अगले वीडियो को। और यदि आपको जानकारी समझ में आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमसे जुड़ने के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो आज के वीडियो में केवल इतना ही। नमस्कार।